अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज का व्लॉग हमारा बिल्कुल ही डिफरेंट है और बहुत ही इंफॉर्मेटिव है उन लोगों के लिए जो कि जर्मनी में हैं या फिर जो जर्मनी आने का सोच रहे हैं। आ, हमारा आज का जो व्लॉग है वो है new immigration law of Germany 2022। तो आ, बहुत गुड न्यूज़ है इस व्लॉग में, आपको बहुत सी गुड न्यूज़ ही मिलने को मिलेगी, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि जर्मनी में काफ़ी टाइम से रह रहे हैं या फिर जो कि जर्मनी आने के बारे में सोच रहे हैं, उनका क्या फ्यूचर होने वाला है। तो जैसे आपको पता होगा कि एंगला मैर्कल जो है तो she just left her office और अभी जो है तो कोलिजन गवर्नमेंट जो है तो कमिंग इन टू प्लेस, जिसमें तीन पार्टीज़ S P D, F D P और ग्रूनर पार्टीज़ जिन्होंने मिलकर ही हुकूमत बनाई है। ये तीनों पार्टीज़ ने मिलकर एक प्रॉपर एग्रीमेंट बना ली है जिनमें इन्होंने बात की है, इनको इन्होंने डिस्कस किया है कि इन पाँच पाँच सालों में ये क्या करने वाले हैं जर्मनी जर्मनी में। तो अभी फ़िलहाल इस पर बात हुई है, इम्प्लीमेंट ये इम्प्लीमेंट कब होने वाला है ये अभी तक नहीं पता, लेकिन क्योंकि ये जर्मन जर्मनी है तो यहाँ जो बात होती है उस पर अमल भी किया जाता है। तो जो सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे बड़ी अच्छी बात है वो है सिटीज़नशिप, ये एक बहुत ही बड़ी बात है। दूसरी बात डुअल सिटीज़नशिप के बारे में है और तीसरा जो है तो जो असाइलम सीकर्स हैं उनके बारे में है। तो बहुत ही अच्छा अच्छा इन्फॉर्मेशन है और एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है उन लोगों के लिए जो कि जर्मनी में काफ़ी टाइम से रह रहे हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है तो वो यही है कि वो फॉरेनर जो कि पाँच या सात साल से जर्मनी में रह रहे हैं लेकिन अभी तक उनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है और वो काम भी सही तरीके से कर रहे हैं, तो इन तीनों पार्टीज़ ने मिलकर ये डिसाइड किया है कि इनको एक अच्छा मुस्तकबिल देने के लिए उनका जो स्टेटस है उसको लीगल किया जाएगा ताकि ये लोग अपने फ्यूचर को अच्छे तरीके से इस्टेब्लिश कर सकें। अब इस के पीछे बहुत से वजूहात हैं। वो लोग जो कि काफ़ी टाइम से यहाँ जर्मनी में रह रहे हैं लेकिन उनका केस खारिज हो चुका है तो उनको काम करने की इजाज़त भी नहीं है, उनको बाकायदा डुल्डुंग मिल चुका है। डुल्डुंग उसको बोलते हैं जब आप यहाँ पर as a asylum seeker apply करते हैं और यहाँ की गवर्नमेंट जो है तो आपके केस को खारिज कर देती है और आपको डुल्डुंग दे देती है और कहती है कि अब आपको यहाँ से जाना पड़ेगा और आपका केस जो है तो हमने खारिज कर दिया है। लेकिन उसके बावजूद भी वो लोग जो है तो अपने इस डुल्डुंग के फ़ैसले को नहीं मानते और वो जो है तो इस फ़ैसले के लिए आगे अपील करते हैं, तो उसमें भी काफ़ी टाइम लग रहा है। चूँकि इनको काम करने की इजाज़त नहीं है इसलिए गवर्नमेंट की तरफ से इनको मंथली अलाउंस मिल रहा है। तो ये भी डेफिनेटली जो गवर्नमेंट है उस पर एक बर्डन ही है। तो अब गवर्नमेंट ने इसका ये सोल्यूशन निकाला है कि ऐसे लोगों को जो कि किसी इलीगल एक्टिविटी में during during the stay in Germany नहीं रहे या फिर उन्होंने कोई गलत काम बिल्कुल नहीं किया और अपना टाइम बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर गुजारा है, तो उनको प्रोबसाइट मीन प्रोबेशन पर उनको एक साल का वीज़ा मिलेगा और एक साल में उनको देखा जाएगा कि वो अपना काम सही तरीके से कर रहे हैं, किसी गलत एक्टिविटी में तो नहीं पड़े और जर्मनी को अपना एक अच्छा आउटपुट दे रहे हैं, तो उनको फिर परमानेंट किया जाएगा। दूसरी जो कि बहुत ही बड़ी खुशखबरी है उन सब लोगों के लिए जो कि यहाँ जर्मनी में रह रहे हैं, वो है dual citizenship will be allowed. इससे पहले जर्मनी में डुअल सिटीज़नशिप नहीं थी, सिर्फ़ और सिर्फ जो ईयू में के सिटीज़न थे या फिर वो स्विस के सिटीज़न थे, सिर्फ उनको उनके लिए डुअल सिटीज़नशिप अलाउड थी। उसके अलावा टिपिकली ये किसी के लिए भी अलाउड नहीं था, क्योंकि जर्मनी में काफ़ी लोग रह रहे हैं बहुत डिफरेंट मुल्कों के, जैसे कि तुर्की हो गया, पाकिस्तान हो गया, इंडिया हो गया, और भी बहुत से ममालिक के लोग यहाँ पर काफ़ी बरसों से रह रहे हैं। उनके बच्चे यहाँ पर हुए हैं, उनके बच्चे यहाँ पे बड़े हो गए, उनके भी है, तो डेफिनेटली उनका स्टेटस जो है तो डुअल सिटीज़नशिप में नहीं था उनके पास, या तो वो अपने मुल्क की सिटीज़नशिप को ले या फिर जो है तो वो जर्मनी सिटीज़नशिप को ले ले। लेकिन इस नई हुकूमत ने आते ही इतनी बड़ी गुड न्यूज़ सुना दी है कि अब जो है तो dual citizenship will be allowed. I am being a Pakistani, मुझे पाकिस्तान जाने के लिए पाकिस्तान का वीज़ा चाहिए होता था, क्योंकि मेरे पास जर्मनी का सिटीज़नशिप है। तो ये एक मतलब एक एक मुश्किल काम होता है कि अपने मुल्क में जाने के लिए भी आपको जो है तो वीज़े की ज़रूरत होती है। लेकिन अब जो है तो ये चीज़ और ये ज़रूरत जो है तो हमें नहीं रहेगी इंशाअल्लाह, और ये चीज़ जो है तो इन्होंने ख़त्म कर दी है। तीसरी गुड न्यूज़ पर आज जो है तो सारी गुड न्यूज़ ही है, तो तीसरी गुड न्यूज़ जो है तो चेंजेस इनटू सिटीज़नशिप है। सिटीज़नशिप जो चेंजेस है वो ये है कि पहले आपको जर्मनी में आठ साल का अरसा दरकार होता था कि आप एलिजिबल हो जाए यहाँ की सिटीज़नशिप के लिए अप्लाई करने के लिए, सिर्फ अप्लाई करने के लिए, उसमें भी आपके एक दो साल तो लग ही जाते हैं, मतलब मैक्सी मिनिमम एक साल तो लगता ही लगता है। तो आठ साल का अरसा काफ़ी लंबा अरसा होता है। तो अब जो है इस नई हुकूमत ने आते ही ये बात बोली है कि अब वो लोग जिन्होंने यहाँ पर पाँच साल गुजारे होंगे वो जो है तो वो सिटीज़नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल, ये जो नए लोग जर्मनी में आना चाहते हैं उनके लिए भी बहुत ही बड़ी और गुड न्यूज़ है। वो लोग जो कि बिज़नेस के लिए आना चाहते हैं तो वो यहाँ पर जब अगर बिज़नेस के लिए या फिर किसी भी वजह से यहाँ पर आते हैं, पाँच साल गुजारते हैं, उसके बाद they are eligible to apply for German citizenship. बस उसके लिए आपको ये है कि बी वन का जो कोर्स है जर्मनी का कि आपको ना ज़ुबान आनी चाहिए, जर्मन लैंग्वेज आपकी बी वन तक होनी चाहिए। और दूसरा इनका Einbürgerung एक टेस्ट होता है, वो आपका यहाँ की लॉज के बारे में होता है, आ, वो जो है तो वो आप पास कर दें, then you will be eligible और फिर जो है तो आप सिटीज़नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपके पास डुअल सिटीज़नशिप होगी। यस, पहले ये था कि सिर्फ सिटीज़नशिप के लिए, लेकिन अब आप अपने मुल्क की जो सिटीज़नशिप है उसको भी रख सकते हैं। तो वाकई नई गवर्नमेंट ने आते ही इतनी अच्छी अच्छी और गुड न्यूज़ दी हुई है कि दिल खुश कर दिया इस दफ़ा इस गवर्नमेंट ने आकर तो। और एंड में जो असाइलम सीकर है उनके लिए असाइलम के लिए प्रोसीजर बहुत ही इजी कर दिया है। वो चाहते हैं कि तरीका बहुत ही आसान हो ताकि बहुत जल्दी उस पर फ़ैसला किया जा सके। तो ये सारी गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर करनी थी। I hope कि काफ़ी लोगों के लिए ये हेल्पफुल रहा होगा और इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ मैं बहुत जल्द दोबारा एक वीडियो बनाऊंगी। और अपना बहुत सा ख्याल रखें, जहाँ रहें खुश और आबाद रहें। मुझे मेरी फैमिली को अपनी ख़ास दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।